आई थी कि ATF के दाम बढ़े हैं, पाँच परसेंट दाम बढ़े हैं, इससे कितना फ़र्क पड़ता है, एक बार ये समझ लेते हैं पूजा से। पूजा बताएं, ATF के दाम जब पाँच परसेंट बढ़ते हैं तो कितना फ़र्क पड़ता है Aviation companies में?
जी बिल्कुल, इस वक्त हम देख रहे हैं कि Aviation सेक्टर काफ़ी फोकस में है और काफ़ी सारे खबरें और डेवलपमेंट होते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसका कि एक नेगेटिव असर सेंटिमेंट के लिहाज से देखने को मिल रहा है इन Aviation कंपनियों पर। और चार मुख्य वजह हैं जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि माहौल थोड़ा नेगेटिव हो सकता है। पहला तो ये है कि ATF के दाम में जिस तरह से बढ़त देखने को मिल रही है, पिछले दो महीने में 22% की बढ़त ATF के दाम में देखने को मिल चुकी है और अभी हाल ही में पाँच परसेंट का हाइक भी ATF में अनाउंस हुआ है और लगातार अगर ट्रेंड देखें तो लगातार एक बढ़त देखने को मिल रही है ATF के दाम में। और इसी महीने, पिछले दो महीने की ही बात करेंगे तो तीन बार प्राइस हाइक देखने को मिल चुका है और कंपनियों के कुल लागत में भी करीब पैंतीस से पचास परसेंट योगदान ATF का होता है, तो इनके प्रॉफिटेबिलिटी पर भी असर पड़ता है। दूसरी बड़ी वजह यह है कि एयर ट्रैफिक में भी हम देख रहे हैं कि गिरावट देखने को मिल रही है। अगर एवरेज डेली एयर ट्रैफिक की बात करेंगे तो वहाँ पर पच्चीस परसेंट की गिरावट है और जिस तरह से रिकवरी की उम्मीद की जा रही थी वैसे रिकवरी देखने को नहीं मिल रही है। तीसरी बड़ी वजह यह है कि टिकट के दाम में भी इसके चलते बढ़त नहीं हो पा रही है। अगर यहाँ से सात दिन पहले अगर आप कोई टिकट बुक कराते हैं तो उसमें सिर्फ चार परसेंट की बढ़त है और अगर दो महीने पहले अगर आप कोई टिकट बुक कराते हैं तो एवरेज वहाँ पर जो डिक्रीज देखा गया है वो करीब डेढ़ परसेंट का देखा गया है। तो टिकट के दाम में भी जो हम उम्मीद कर रहे थे कि एक वहाँ पर राइज होगा कैप वगैरह हटने के बाद, ऐसा भी कुछ यहाँ पर देखने को नहीं मिला है। तो उसका भी एक इम्पैक्ट यहाँ पर कंपनियों के जो प्रॉफिटेबिलिटी है वहाँ पर देखने को मिल रहा है। और चौथी सबसे बड़ी वजह ये कि अब आने वाले समय में उम्मीद की जा, अनुमान ये किया जा रहा है कि जिस तरह से दो नए प्लेयर्स अब एंट्री लेने जा रहे हैं, जेट एयरवेज और अकासा। जेट एयरवेज की उड़ान फिर से शुरू होने वाली है और अकासा भी अब इस फील्ड में एंट्री लेने जा रही है। तो दो बड़े प्लेयर्स के चलते यहाँ पर कंपटीशन भी बढ़ सकता है और माना जा रहा है कि एक तरीके से प्राइस वॉर भी आ, हो सकती है इस कंपटीशन को फेस करने के लिए। तो ये चार बड़ी वजह है जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि एयरलाइन कंपनियों में आने वाले समय में कुछ इम्पैक्ट इसका देखने को मिल सकता है।
देती हूँ कि ATF की कीमतें बढ़ने से कितना फ़र्क पड़ सकता है और कितनी अब कीमतें हो चुकी हैं। खैर इस कार्यक्रम।